किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, स्ट्रगल के समय आदमी अकेला होता है लेकिन सफलता में पूरी दुनिया साथ होती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों भूगोल क्वेश्चन। इस वीडियो में मैं 25 से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करने वाला हूं, तो वीडियो को ज़्यादा भी पोज मत कीजिएगा। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, SSC, NTPC, SSC, UPPSC, CGPSC, CG Vyapam, तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं दोस्तों तो डेली करंट अफेयर और जीके के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी ऑन रखिए ताकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूँगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। भूगोल का पहला मैंने क्वेश्चन लिया है, सहारा रेगिस्तान कहाँ स्थित है? राइट आंसर क्या आ जाता है दोस्तों? उत्तरी Africa. Mali, Morocco, Tunisia, Libya, Niger, Sudan, Mauritania, Chad, मिस्र और अल्जीरिया। तो सहारा रेगिस्तान कहाँ स्थित है? उत्तरी अफ्रीका को आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कालाहारी रेगिस्तान कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाता है दोस्तों? बोत्सवाना और नामीबिया। कालाहारी रेगिस्तान कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बोत्सवाना और नामीबिया। अगला क्वेश्चन देखिए, तलका मकान रेगिस्तान कहाँ स्थित है? राइट आंसर क्या आ जाएगा? चीन, एशिया। तलका मकान रेगिस्तान कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? चीन, एशिया। अगला क्वेश्चन देखिए, मैकाल का पर्वत भारत की किस राज्य में है? छत्तीसगढ़ में है। मैकाल का पठार भारत की किस राज्य में है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? छत्तीसगढ़। छोटा नागपुर किसका नाम है? रांची का पठार। छोटा नागपुर किसका नाम है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? रांची का पठार। अगला क्वेश्चन देखिए, इंदिरा पॉइंट भूमध्य रेखा से कितनी दूर है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर। इंदिरा पॉइंट भूमध्य रेखा में कितनी दूरी है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर ग्रहण तब लगता है जब चंद्र चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है। सौर ग्रहण तब लगता है जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, यूरोप में अल्पसत, उत्तरी अमेरिका में रॉकीज, दक्षिण अमेरिका में एंडीज किसके उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? व-, वलित पर्वत। यूरोप में अल्पस्य, उत्तरी अमेरिका में रॉकीज, दक्षिण अमेरिका में एलिज किसके उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? वलित पर्वत। नेक्स्ट देखिए, सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? करेक्ट हमारा आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? पचहत्तर प्रतिशत। सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का कितना प्रतिशत है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? पचहत्तर प्रतिशत। अगला क्वेश्चन देखिए, श्वेत पेरियल गणतंत्र के नाम से भी कौन सा देश जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? बेलारूस आएगा। श्वेत पेरियल गणतंत्र के नाम से भी कौन सा देश जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? बेलारूस आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ज्वार भित्त क्या है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? नदी के मुहाने पर उद्धव प्रवाह में चलने वाली उच्च स्वारिज तरंग। अगला क्वेश्चन देखिए, वायुमंडल में सबसे अधिक ओजोन कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? स्ट्रोस्फीयर। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व की सबसे बड़ी खारे जल की झील है क्या है दोस्तों? कैस्पियन सागर। विश्व की सबसे बड़ी खारे जल की झील क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? कैस्पियन सागर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में किस एक सीमा कैस्पियन सागर में नहीं लगती है? राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? आर्मेनिया। निम्नलिखित में किस एक सीमा कैस्पियन सागर में नहीं लगती है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? आर्मेनिया। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? Australia. ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन देखिए, भूकंप तरंगों को एक यंत्र द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? सेमोग्राफ। भूकंप तरंगों को एक यंत्र द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? रेसोग्राफ। अगला क्वेश्चन देखिए, सूर्य की सबसे बाहरी सतह का नाम है कोम। इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? किरीट या फिर कोरोना। सूर्य की सबसे बाहरी सतह का नाम क्या है दोस्तों? कोरोना या फिर किरीट। अगला क्वेश्चन, संसार का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? इसका राइट आंसर है दोस्तों आर्कटिक महासागर। संसार का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? आर्कटिक महासागर। अगला क्वेश्चन, सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत की किस भाषा में किया गया? इसका राइट आंसर है दोस्तों ग्रीक आ जाएगा। सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत की किस भाषा में किया गया था? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ग्रीक। कर्क रेखा निम्नलिखित में किस राज्य से होकर गुजरती है? राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? आंध्र प्रदेश। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर गुजरती है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? आंध्र प्रदेश आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम स्पेशल कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों?
सॉरी दोस्तों, ये आंध्र प्रदेश का था। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम। अगला हमारा क्वेश्चन था दोस्तों, सेलेक्स कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हिंद महासागर में। सेलेक्स कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हिंद महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी की सतह पर सबसे ऊपरी सतह को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? क्रस्ट आ जाएगा। पृथ्वी की सतह पर सबसे ऊंची ऊपरी सतह को क्या कहते हैं हम लोग? क्रस्ट कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसे भूकंप के अध्ययन के लिए जाना जाता है? राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? सेम्बोलॉजी। निम्नलिखित में से किसे भूकंप के अध्ययन के लिए जाना जाता है? तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? सेम्बोलॉजी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हजार झीलों की भूमि के नाम से कौन प्रसिद्ध है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? फिनलैंड। हजार झीलों की भूमि के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? फिनलैंड आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत और चीन की सीमा रेखा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन से हैं? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अनुरा-, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड, मणिपुर एवं मिजोरम। भारत और चीन की सीमा रेखा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्य कौन से हैं? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर एवं मिजोरम। अगला क्वेश्चन देखिए, दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो आंसर में आप लोग किसे याद रखोगे? अन्नईमुड़ी। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अन्नमुड़ी। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी आप ऑन रखिए ताकि जब भी मैं करंट अफेयर या फिर जीके अपलोड करूंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। Thank you for watching my video.